बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब में Paper Hacker में। और मैं Suraj raj और आपके वीडियो देखने वाले जो भी छात्र B.Sc 3rd year में है, तो B.Sc 3rd year का ये बॉटनी का सेकंड पेपर है। फर्स्ट पेपर पहले से हो चुका है। एक न्यू स्कीम आई है, आप और इस स्कीम को देख लेना, उस हिसाब से टाइम टेबल बनाया गया है, ठीक है। लेकिन एग्जाम से दो दिन पहले या फिर एक दिन पहले हमको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देते हैं, तो दस से बारह क्वेश्चन होते हैं। इन क्वेश्चनों को याद करके आप सत्तर परसेंट प्लस लाते हैं, मतलब कि आपको सत्तर प्लस परसेंट यहाँ से फंसने वाला है, ठीक है। तो आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए और दोस्तों को शेयर कर दीजिए, ठीक है। और वादा करना होगा कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है आपको। अब यहाँ ध्यान से देख लेना, यहाँ बोला गया है B.Sc 3rd year वालों के लिए बॉटनी का सेकंड पेपर है। फर्स्ट पेपर जो मैंने आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिए थे उसमें से छियानवे परसेंट फंसा है, देखो छियानवे। और जिससे छात्रों के MCQ क्वेश्चन जो होते हैं, बहुविकल्पी क्वेश्चन, वो हमारी पीडीएफ को डाउनलोड कर लेना। पीडीएफ का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। हमारी वेबसाइट का वेबसाइट है Paper Hacker डॉट इन, वहाँ पर जाकर पीडीएफ मिल जाएगी और इसका नोट्स भी आप डाउनलोड कर पाएंगे। पहला क्वेश्चन आपको क्या याद करना है, देखिए पहला क्वेश्चन आपको क्या याद करना है, न्यूक्लिक एसिड और उसकी संरचना के बारे में। न्यूक्लिक एसिड और उसकी संरचना के बारे में। डीएनए एक अनुवंशिक पदार्थ है, सिद्ध करिए। ये क्वेश्चन आता है इस तरीके से आपसे पूछेगा कि डीएनए एक अनुवंशिक जेनेटिक मटेरियल है, प्रूफ करिए, सिद्ध करना है आपको, ठीक है। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और बहुत बार पूछा जा चुका है। कुछ छात्र कहते हैं लॉन्ग क्वेश्चन है फिर शॉर्ट में। देखो ये प्रूफ करने के लिए आता है ना तो लॉन्ग में आएगा, क्योंकि इसमें कई वैज्ञानिकों द्वारा प्रूफ किया गया था और चूहे पर यूज किया गया था, तब इसको प्रूफ किया गया था डीएनए एक अनुवंशिक पदार्थ है, ठीक है। तो वो चीज़ यहाँ मेंशन करनी है, तो ये लॉन्ग में क्वेश्चन फंसेगा। न्यूक्लिक एसिड और उसकी संरचना साथ में पूछ लेता है तो ये लॉन्ग में बनेगा। जेनेटिक कोड याद करके जाना, पांच प्रकार के जेनेटिक कोड होते हैं, ये आपका शॉर्ट में बनेगा, ठीक है। उसके बाद में आ जाना विटामिन्स। विटामिन्स क्या होते हैं, विटामिन्स के प्रकार को याद कर लेना, ये आपका ये आपका लॉन्ग में क्वेश्चन बनेगा। वाटसन और क्रिक दोनों जो आपका डबल कैसे डबल हेलिक्स स्ट्रक्चर होता है, डबल हेलिक्स स्ट्रक्चर बोल सकते हैं डीएनए का, जिसे हम द्विगुण सिद्धांत बोलते हैं, विधि बोलते हैं। वाटसन क्रिक की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये आपका लॉन्ग में क्वेश्चन बनता है, पढ़ के जाना। कार्बोहाइड्रेट्स क्या होते हैं, सौ परसेंट ये शॉर्ट बनेगा क्वेश्चन, छप रहा है आपके पेपर में, ठीक है। एंजाइम, एंजाइम की क्रियाविधि आप याद करके जाएंगे और उनके दो प्रकार के एंजाइम की क्रियाविधि होती है, एक ताला चाबी सिद्धांत होता है, एक प्रेरित जोड़ सिद्धांत होता है। दोनों सिद्धांत आ सकते हैं, फिर एक सिद्धांत आ सकता है, ठीक है। जेनेटिक इंजीनियरिंग क्या होती है, जेनेटिक इंजीनियरिंग को याद करके जाएंगे। जेनेटिक इंजीनियरिंग क्या होती है उसको याद करेंगे। डीएनए आरएनए में आप अंतर याद करेंगे। बायोटेक्नोलॉजी क्या होती है, मतलब जैसे हम कह सकते हैं कि जैव प्रौद्योगिकी, जैव प्रौद्योगिकी के बारे में आपसे पूछता है, उसको आप याद करके जाएंगे, ठीक है। उसके बाद में आता है आप अनुलेखन क्या होता है, अनुलेखन इज मोस्ट इंपॉर्टेंट, ये क्वेश्चन शॉर्ट में बनेगा, छप रहा है पेपर में शॉर्ट में, ये क्वेश्चन पढ़ के जाएंगे। एटीपी का निर्माण कैसे होता है, छप रहा है। ओवरलैपिंग जीन क्या होता है, ये क्वेश्चन शॉर्ट बनेगा। डीएनए फिंगरप्रिंटिंग शॉर्ट बनेगा। गिब्स की मुक्त अवधारणाएं, concept of Gibbs free energy short में क्वेश्चन देखने को मिलेगा, पूरा क्वेश्चन पढ़ के जाना, छाप के जाना माइंड में। कोएंजाइम शॉर्ट में क्वेश्चन देखने को मिलेगा, कोएंजाइम वाला। एंजाइम के प्रकार मैंने आपको बताया था वही, देखो कोएंजाइम एलोस्टिक एंजाइम जो होते हैं वो एंजाइम के प्रकार होते हैं, बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं पेपर में, सौ परसेंट छपता है ये क्वेश्चन, ठीक है।
यह है हाउस कीपिंग जीन क्या होते हैं, ये क्वेश्चन आप पढ़ के जाएंगे। सेकेंडरी मैसेंजर शॉर्ट में क्वेश्चन बनेगा, शॉर्ट में छप रहा है पूरा पेपर। देखो रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी क्या होता है, इसको आप पढ़ के आएंगे। Recombinant DNA technology most important है, बस खत्म। यहाँ से और कुछ आपको पढ़ने की जरूरत नहीं होगी। हो सके तो एक चीज़ और पढ़ लेना, जिसे कहते हैं पादप हार्मोन ऑक्सीजन और जिनेन जो होता है, उसको एक बार देख लेना, यदि आपके बुक नोट्स गेस पेपर में हो तो ये होगा। इस क्वेश्चन को पढ़ लेना कि जो पादप हार्मोन्स होते हैं, ग्रोथ हार्मोन्स, उनके बारे में, ठीक है। पादप ग्रोथ हार्मोन्स मोस्ट इंपोर्टेंट है, आप लास्ट में ये पढ़ेंगे। और ऊपर एक है, आपको बता दूं, जिसे कहते हैं कल्चर बोलते हैं, ओवरी कल्चर। जैसे देखो ये याद रखना, एक होता है जीवद्रव्य संवर्धन, जिसे हम कहते हैं जीवद्रव्य संवर्धन को कल्चर बोला जाता है, जिसे प्रोटोप्लाज्म कल्चर बोला जाता है, इसको आप पढ़ के जाएंगे। एक होता है अंडाशय, एक होता है भ्रमण संवर्धन, जैसे ओवरी और एम्ब्रियो कल्चर, इन दोनों कल्चरों को पढ़ लेना, शॉर्ट है, एक बार पढ़ोगे याद हो जाएगा, ज़्यादा कुछ। और एक होता है plant tissue culture, plant tissue culture most important है, आप इस क्वेश्चन को रट के जाएंगे, बाकी इन दोनों को पढ़ के जाएंगे। एक बार आप पढ़ लोगे याद हो जाएगा, थोड़ा बहुत जो भी होगा, उसके बाद में यदि क्वेश्चन आ जाता है तो आप इसको करके आ जाओगे, कोई दिक्कत नहीं, कोई भी क्वेश्चन छोड़ के नहीं आओगे। हो सके तो आरएनए की संरचना पढ़ लेना, आरएनए की संरचना सिंपल होती है, जैसे डीएनए होता है उसको सिंपल कर दो, आधा कर दो, वही उसके आरएनए की संरचना कहलाती है। बस इसमें बाकी यहाँ कुछ और देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, सारे क्वेश्चन यही छप जाएंगे। बस यही बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट है, थोड़ी मेहनत कर लो, कल पेपर है, अच्छे से करना, एक दो बार पढ़ लेना इन क्वेश्चनों को, पढ़ लोगे तो बना बना के कर दोगे, नहीं पढ़ोगे तो कुछ ना कर पाओगे, समझ रहे हैं। और कोई भी क्वेश्चन छोड़ के नहीं आना है। और मैं जो आपको क्वेश्चन दिए सारे के सारे क्वेश्चन आपके पेपर में छपेंगे, ये गारंटी है, कल पेपर है आपका, देख लो ना। और बाकी वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you, bye bye.